प्रिय साथियों, नमस्कार। ELECTIONTRAINING से संबंधित पांचवें वीडियो में आपका अभिनंदन है। इस वीडियो में हम आपको भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा जारी एक नवीन निर्देश से अवगत करवा रहे हैं। यह निर्देश 28 जून 2023 को जारी हुआ है और इसका संबंध सांविधिक और असांविधिक प्रारूपों तथा लिफाफों के युक्तिकरण एवं पैकेजिंग से है। इसके पूर्व हमने दो वीडियोस के माध्यम से आपको परिनियत और अपरिनियत लिफाफों के बारे में जानकारी दी थी। वह जानकारी पूर्व सूचना पर आधारित थी। बाद में इसमें संशोधन हो गए हैं और इस संशोधन के बारे में हमें डॉक्टर त्रिपाठी जी जो सीधी के रहने वाले हैं और डॉक्टर गोविंद राय जी जो भोपाल के रहने वाले हैं, उन्होंने अवगत करवाया। इसके पश्चात हमने भारत निर्वाचन आयोग की वेबसाइट से हिंदी में 28 जून 2023 का यह सर्कुलर प्राप्त किया और उसके बाद तुरंत ही वीडियो बनाकर अपडेटेड जानकारी आप तक पहुंचाने का कार्य कर रहे हैं ताकि आपको नवीनतम बात ज्ञात हो। इस निर्देश पत्र में बहुत सारी बातें लिखी गई हैं। यह 26 पृष्ठों का निर्देश पत्र है। हम सीधे लिफाफे वाले खंड पर पहुंचते हैं। लिफाफे वाला खंड इसमें बिंदु क्रमांक 4 में लिखा गया है। आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि करियर एडवाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए और इसके साथ बने रहिए ताकि हम और आप नवीन जानकारियों को आपस में साझा करते रहें। आपको भी कोई अपडेटेड बात पता चले तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम तुरंत ही उसे परिवर्तित और परिवर्धित करने का काम करेंगे। आइए लिफाफों की बात करते हैं। इसमें बताया गया है कि सुस्पष्टता के लिए मतदान केंद्र में उपयोग किए जाने वाले विभिन्न प्रारूपों, स्वरूपों और अन्य सामग्री को 6 सेट लिफाफों के अंदर रखा जाना चाहिए, यानी लिफाफों के 6 सेट बनेंगे, जिन्हें पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा पैकेट का नाम दिया गया है। पहले पैकेट में क्या चीज़ें रखी जाएंगी यहाँ संक्षेप में बताई गई है, जिसे ईवीएम कागज पत्र कहा जाएगा। दूसरा पैकेट समीक्षा दस्तावेज कहा जाएगा। तीसरा पैकेट सांविधिक लिफाफा कहलाएगा। चौथा पैकेट असांविधिक लिफाफा होगा। पांचवा पैकेट हैंडबुक, आयोग के अनुदेश, अमिट शाही और स्टाम्प पैड से संबंधित होगा। छठा पैकेट अन्य सभी सामग्री पर आधारित होगा।
इसमें कौन-कौन से लिफाफों को मोहरबंद करना रहेगा और कौन-कौन से लिफाफे बिना सील लगाए ही हम रख देंगे, इसके बारे में जानकारी बिंदु क्रमांक पाँच में दी गई है। यहाँ पर हमें और विस्तार से ज्ञान प्राप्त होगा। अब आप देखिए कि पहले पैकेट में हम जो कागज़ पत्र रखेंगे और उनसे संबंधित जो लिफाफे होंगे उनमें से किन्हें सील करना है और किन्हें नहीं करना है। पहला ही लिफाफा जो होगा मतपत्र लेखे का प्रारूप सत्रह ग, उसको हमें सील नहीं करना है, बिना मुहर बंद लिफाफा होगा। पीठासीन अधिकारी की रिपोर्ट भी बिना सील की हुई होगी, लेकिन इस पैकेट में रखी जाने वाली छद्म मतदान यानी मॉक पोल्स की मुद्रित वीवीपैट पेपर पर्चियों का काला रंग का जो लिफाफा होगा उसे हमें सील करना होगा। इस तरह से पहले पैकेट में दो लिफाफे बिना सील किए हुए और एक लिफाफा हमें सील किया हुआ रखना है। दूसरे पैकेट की तरफ हम बढ़ते हैं, इसमें कौन-कौन सी चीज़ें सीलबंद होंगी और कौन सी बिना सील की। तो आप देखें कि पहला बिना मुहर बंद लिफाफा जिसमें पीठासीन अधिकारी की डायरी होगी, तो पीठासीन अधिकारी की डायरी वाला लिफाफा हमें सील नहीं करना है। मतदाता रजिस्टर सत्रह क वाला लिफाफा उसे हमें सील बंद करना है। तीसरा लिफाफा जो बिना सील वाला होगा जिसमें प्रारूप चौदह क में दृष्टिहीन एवं शिथिलांग निर्वाचकों की सूची और साथियों की घोषणाएं रखी जाएगी, उसे भी हमें सील नहीं करना है। चौथा लिफाफा होगा विजिट सील वाला लिफाफा, यह भी बिना सील किए हुए या बिना मुहर बंद रखा जाएगा। तो दूसरे पैकेट में भी अगर आप देखते हैं तो इसमें केवल एक ही लिफाफा आपको सील करके रखना होगा और वह लिफाफा है आ, मतदाता रजिस्टर वाला लिफाफा। बाकी सारे तीनों लिफाफे हमें बिना सील किए हुए रखने हैं दूसरे पैकेट में। अब हम तीसरे पैकेट में पहुंचते हैं तो तीसरे पैकेट के सारे के सारे लिफाफे हमें सील करके रखना है। सांविधिक लिफाफे हैं ये। क्या-क्या है इसमें? निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति, दूसरा लिफाफा है मतदाता पर्चियों से संबंधित, तीसरा लिफाफा है अप्रयुक्त निविदत्त मतपत्रों पर आधारित और चौथा लिफाफा है प्रयुक्त निविदत्त मतपत्र और प्रारूप सत्रह ख में सूची वाला लिफाफा और पांचवा लिफाफा है प्रारूप चौदह में अभ्याक्षेपित मतों की सूची वाला। तो ध्यान रखें कि तीसरे पैकेट के सारे के सारे लिफाफे सील बंद होंगे।
चौथे पैकेट में हम यदि पहुँचें तो चौथे पैकेट में हमें बहुत सारे लिफाफे रखना है और इसमें हम देखेंगे कि लिफाफे बिना सील किए हुए ही हमें दिखाई दे रहे हैं। आइए एक बार हम बारीकी से पढ़ लेते हैं। पहला लिफाफा बिना सील किया हुआ, जिसमें निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति के अलावा अन्य प्रतियां रखना है। दूसरा लिफाफा बिना सील किए हुए, जिसमें प्रारूप दस में मतदान एजेंटों की नियुक्ति पत्र और मतदान एजेंटों की नियुक्ति का लेखा रखना है। तीसरा लिफाफा है, वह भी बिना मोहर बंद है, जिसमें प्रारूप बारह ख में निर्वाचन ड्यूटी प्रमाण पत्र होंगे। चौथा लिफाफा पीठासीन अधिकारी की घोषणाएँ बिना सील किए रखना है। पांचवा लिफाफा अभ्याक्षेपित मतों से संबंधित रसीद बुक और नकदी राशि यदि कोई हो, यह भी बिना सील किए होगा। अगला लिफाफा उसे भी सील नहीं करना है और वह है अप्रयुक्त और क्षतिग्रस्त सील तथा विशेष टैग से संबंधित। अगला लिफाफा देखिए आप, अप्रयुक्त मतदाता पर्ची वाला लिफाफा बिना मुहर बंद होगा ये भी। इसके बाद निर्वाचकों से उनकी आयु के संबंध में घोषणा लेने वाला और निर्वाचकों की सूची तथा जिन्होंने अपनी आयु के संबंध में घोषणा करने से इनकार कर दिया, ये सारा विवरण हम जिस लिफाफे में रखेंगे वह भी बिना सील वाला होगा। अगला लिफाफा है नियम उनचास एम ए वाला, जिसमें टेस्ट वोट दिया जाता है। उसमें निर्वाचक जो घोषणा करता है उसका प्रारूप भी हम रखेंगे और इसके बारे में कुछ भी उल्लेख यहाँ पर नहीं किया गया है कि उसे सील बंद करना है या नहीं करना है। अगला है ऐसे निर्वाचक द्वारा घोषणा का प्रारूप जिनका नाम ए एस डी सूची में है। इसके बाद है H S H O police को शिकायत पत्र। इसमें कुछ लिखा हुआ नहीं है, अपन ऐसा मान लेते हैं कि ये तीनों लिफाफे भी बिना सील किए हुए ही रखे जाएँगे। आगे बढ़ाते हैं हम इसमें पांचवें पैकेट में देखते हैं। पांचवें पैकेट में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। पीठासीन अधिकारी के लिए हैंडबुक, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और वीवीपैट के अनुदेश, जिसमें ईवीएम और वीवीपैट पर वोट कैसे डालें पर पोस्टर, ईवीएम और वीवीपैट के उपयोग पर पीठासीन अधिकारी के लिए ब्रोशर और ईवीएम और वीवीपैट के उपयोग पर समस्या निवारण। तीसरी सामग्री इसमें रखेंगे जो मुहरबंद लिफाफा होगा। ध्यान रखिए कि तीसरा लिफाफा मोहरबंद लिफाफा होगा, जिसमें रिसाव या वाष्पीकरण को रोकने के लिए प्रत्येक शीशी पर स्टॉपर के साथ अमिट शाही सेट को पिघली हुई मोमबत्ती या मोम के साथ कारगर ढंग से लगाया गया हो और उसके साथ ही प्रयुक्त सेल्फ इंकिंग पैड, ये हम मोहरबंद लिफाफे में रखेंगे। उपरोक्त सभी पांच वस्तुओं को मोहरबंद भूरे रंग के मास्टर लिफाफे में रखा जाना चाहिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं, छठे पैकेट पर पहुँचते हैं। निर्वाचक लड़ने वाले अभ्यर्थियों की प्रयुक्त सूची प्रारूप सात क, अभ्यर्थियों के हस्ताक्षर की प्रयुक्त छायाप्रति और अन्य अप्रयुक्त प्रारूप। इस लिफाफे का रंग नीला होना चाहिए। पीठासीन अधिकारी की मेटल सीट, निविदत मतपत्र पर निशान लगाने के लिए arrow cross mark rubber stamp, अमिट शाही रखने के लिए कप। इसके अलावा शेष स्टेशनरी आइटम से संबंधित पारदर्शी कार्डबोर्ड कार्टन में वापस रखा जाना चाहिए और प्राप्ति केंद्र पर जमा किया जाना चाहिए। इस तरह से ये हमारे छह पैकेट हो गए और उसमें अलग-अलग लिफाफे हो गए। आशा है यह नए सर्कुलर की जानकारी आपको उपयोगी लगी होगी और इससे आपका कार्य आसान हो सकेगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसके साथ सदैव बने रहिए। हमारा निरंतर प्रयास होगा कि हम आपको अपडेट रखें चुनाव की व्यवस्था से। आ, इसके बावजूद एक आग्रह आपसे कर रहे हैं कि यह वीडियो केवल आपकी सहायता के लिए बनाया गया है। कोई भी संशय अगर आपको होता है और परवर्ती जिज्ञासाएं आपके मन में पैदा होती है तो आपसे अनुरोध है कि आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट को निरंतर ही देखते रहिए। मुझे महत्वपूर्ण बात आप तक पहुंचाने के लिए अवसर मिला, इस हेतु करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।